नमस्कार, Market Times TV में आपका स्वागत है। मैं हूं सुरेश मानचंदा। आज बात उन कमोडिटीज की जो या तो बढ़ने वाली हैं या जिनमें देखने को मिल सकती है गिरावट। मध्य प्रदेश में गेहूं के उत्पादन में जहां एक तरफ गिरावट देखने को मिली, वहीं दूसरी तरफ सरकारी खरीदारी में भी भारी गिरावट देखने को मिली है। साल 2023-24 के सीजन में मध्य प्रदेश का उत्पादन 242 लाख टन से फिसल करके 212 लाख टन पर पहुंच गया है। वहीं सरकारी खरीदारी की अगर बात की जाए तो सरकारी खरीदारी 71 लाख टन से फिसल करके 48 लाख टन पर आ गई है। बाजार जानकारों का मानना है कि या तो स्टॉक अभी भी किसानों के हाथ में है या फिर किसानों ने बाजार के अंदर समर्थन मूल्य से ज्यादा price मिलने के चलते प्राइवेट प्लेयर्स को या तो सीधे बेच दिया है या फिर उन्होंने मिलर्स को ये माल बेच दिया है। बहरहाल अभी विपक्ष ने भी गेहूं के बफर स्टॉक को लेकर के सरकार को आड़े हाथों लिया था। चावल को लेकर के इस हफ्ते केंद्र सरकार की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया जा सकता है। केंद्र सरकार जल्द ही चावल के निर्यात पर एक बड़ा फैसला लेने जा रही है। मिली जानकारी के मुताबिक गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में मंत्रियों का समूह गैर बासमती चावल के निर्यात पर न्यूनतम निर्यात मूल्य घोषित कर सकता है। फिलहाल गैर बासमती चावल के निर्यात पर रोक है। Market Times TV को मिली जानकारी के मुताबिक 500 डॉलर प्रति टन न्यूनतम निर्यात मूल्य की घोषणा इसी हफ्ते हो सकती है। निश्चित तौर के ऊपर इसका सीधा फायदा किसानों को और साथ ही साथ निर्यातकों को मिलेगा। देश में तीन बड़े गन्ना उत्पादक राज्य हैं, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक। यहां पर अच्छे मानसून के चलते गन्ने की पैदावार में खासी बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। जानकारों के मुताबिक केवल मात्र इन तीन राज्यों में ही नहीं बल्कि हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड, इन राज्यों के अंदर भी अन्य जो दूसरे गन्ना उत्पादक राज्य हैं वहां भी गन्ने की पैदावार में इस चालू सीजन के अंदर में अच्छी खासी बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। इसका सीधा-सीधा असर चीनी के उत्पादन के ऊपर दिखाई देगा। माना जा रहा है सीजन 2024-25 का जो मार्केटिंग साल है उसमें एक अच्छी खासी चीनी के उत्पादन की संभावना दर्ज की जा रही है। नाफेड की अच्छी लिवाली के चलते इस साल सरसों की कीमतों के अंदर में उछाल देखने को मिल रहा है। ना सिर्फ नाफेड की खरीदारी के चलते बल्कि माना यह जा रहा है कि इस साल सरसों की पैदावार में कमी दर्ज की गई और ये कमी लगभग 5 लाख मीट्रिक टन के आसपास है, जिसके चलते सरसों की कीमतों में इजाफा दर्ज किया जा रहा है।
जयपुर की अगर बात करें तो जयपुर की Mandi में मई अंत तक जो सरसों बावन सौ से लेकर के और पचपन सौ रुपए के घरों में कारोबार कर रही थी, बयालीस फीसद की कंडीशन की, वो फिलहाल छह हजार रुपए के ऊपर कारोबार करती नजर आ रही है। जानकारों का यह मानना है कि सरसों की कीमतों में अभी और तेजी संभावित है। अब बात सोने की कर लेते हैं, क्योंकि इस समय पर सोना अपनी चमक को बिखेरे हुए है। सोने की अगर बात की जाए तो सोना फिलहाल अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में 2370 डॉलर प्रति औंस के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं घरेलू बाजारों में हाल फिलहाल के अंदर में चौहत्तर हजार रुपए के ऊपर कारोबार करने के बाद फिलहाल हल्की मामूली मुनाफा वसूली के चलते तिहत्तर हजार रुपए के नीचे फिसल आया है। कुछ जानकार इसे बाइंग अपॉर्चुनिटी मान रहे हैं। जानकारों का ऐसा मानना है कि जल्द ही सोना लखटकिया हो जाएगा। जी हां, यानी कि एक लाख रुपए प्रति 10 ग्राम को पार कर जाएगा। सोने में यह उछाल आने वाले करीब छह महीने से एक साल के दौरान देखने को मिल सकता है। फिलहाल विदेशों में इस समय पर इलेक्शंस का मोड है। अगर हम बात करें फ्रांस की, ब्रिटेन की और अमेरिका की, तो यहाँ पर चुनावी इस समय पर दंगल देखने को मिला, जिसकी वजह से सोना स्थिर बना हुआ है, लेकिन इसमें जल्द ही एक तरफा रैली दिखाई देगी। बात अब ग्वार की कर लेते हैं, क्योंकि हाल फिलहाल के अंदर में ग्वार को हमने करीब करीब बावन सौ पचास रुपए से चौवन सौ रुपए के घरों में कारोबार करते हुए देखा है। बात अगर सोमवार की की जाए तो सोमवार को बाजारों के अंदर में मुनाफा वसूली देखने को मिली, लेकिन मंगलवार को हमने यहां पर एक बार फिर से खरीदारी लौटते हुए देखी। मानसून बेहतर रहने की आशंका के चलते ग्वार पर अभी भी फिलहाल दबाव बना हुआ है। वायदा बाजार के अंदर में ग्वार के price एक बार पांच हजार रुपए के स्तरों को तोड़ सकते हैं। चालू सीजन की अगर बात करें तो चालू सीजन में ग्वार के उत्पादन में भी इजाफा दर्ज किया जा रहा है और मानसून अच्छा रहने के चलते ग्वार की कीमतों पर दबाव पड़ेगा, जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में एक तरफा हम बिकवाली का दबाव देख सकते हैं। यह दबाव पांच हजार रुपए के नीचे के प्राइसेस दिखला सकता है। भारी बारिशों के चलते जहां एक तरफ सब्जियों की कीमतों में इजाफा देखने को मिल रहा है, वहीं प्याज की अगर बात करें तो प्याज ने एक बार फिर से तेजी का रुख अख्तियार कर लिया है। Market Times TV ने हाल फिलहाल के अंदर में आपको बताया था कि प्याज की कीमतों में इजाफा देखने को मिल सकता है। एक तरफ निर्यात मांग और दूसरी तरफ बारिशें, ये दोनों ही फैक्टर्स प्याज की कीमतों में इजाफा ला रहे हैं।
जानकारों का ऐसा मानना है कि थोक बाजार के अंदर जल्द ही प्याज की कीमतें पैंतीस रुपए प्रति किलो को पार कर सकती हैं, जिसका असर निश्चित तौर के ऊपर पे खुदरा बाजार में दिखाई देगा। अब बात लहसुन की कर लेते हैं। लहसुन की कीमतों के अंदर में इजाफा लगातार बरकरार है। पिछले सीजन के अंदर में हमने देखा लहसुन तीस हजार रुपए प्रति क्विंटल के स्तरों को छू गया। एक बार फिर से लहसुन की कीमतें यहां पर उफान लेती दिखाई दे रही हैं। माना यह जा रहा है कि लहसुन का इस साल रिकॉर्ड उत्पादन हो सकता है। बीते साल हमने पहली बार ऐसा देखा जब लहसुन का निर्यात साठ हजार मीट्रिक टन को पार कर गया। निर्यातकों को यह उम्मीद है कि चालू सीजन में यह आंकड़ा एक लाख मीट्रिक टन को छू सकता है, जिससे लहसुन की नई कीमतें हम देख सकते हैं।